ओम शांति। स्व परिवर्तन से ही विश्व परिवर्तन संभव है। आप देखिए, अभी तक, आज तक हम क्या करते आए? दूसरों को मॉनिटर करते हैं और दूसरों को परिवर्तन कि ये चेंज हो जाएं, ये बदल जाएं, तो फिर मैं खुश हो जाऊं, मैं बदल जाऊं, मेरी खुशी आ जाएगी। तो अभी तक हमने दूसरों को परिवर्तन करने की कोशिश करते हैं। तो आप खुद सोचिए, क्या हम दूसरों को कितना परिवर्तन कर पाए हैं या कर सकते हैं? हमारे करने से वो परिवर्तन होते हैं? उन पर ऑर्डर कर रहे हैं तुम परिवर्तन हो जाओ, और उसमें हम पूरा समय अपना लगा देते हैं कि ये बदल जाएं, ये ऐसे हो जाएं, ऐसे नहीं ऐसे हो जाएं, मेरा बच्चा मेरा कहना नहीं मानता, मेरा बच्चा मेरा कहना माने, जैसा मैं कहूँ ऐसा वो करे। तो इसमें हमने बहुत समय लगाया, लेकिन उसका रिजल्ट जो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं मिला। जो हम चाहते हैं वो हमेशा हो जाए ऐसा संभव नहीं हो पाया। तो हमें क्या करना है, परमात्मा ने आकर जो हमें सत्य ज्ञान दिया उसमें हमें पहली समझ ये दी कि बच्चे दूसरों को परिवर्तन करना बंद करो, वहाँ कोशिश ही नहीं करनी है। आप गलत रास्ते पर हो, आप दूसरों को परिवर्तन करने में अपना समय और एनर्जी को वेस्ट कर रहे हो। परिवर्तन करना है तो स्वयं में परिवर्तन करो। तो हमारा फोकस बाहर वालों की जगह अपने ऊपर होना चाहिए। ये पहला स्टेप है। तो हमारा समय भी बचेगा, हमारी एनर्जी भी बचेगी, और जो हम करना चाहते हैं, जो हम बनना चाहते हैं और औरों को बनाना चाहते हैं, वो संभव होगा जब मैं हंड्रेड परसेंट फोकस अपने ऊपर करूं। जो परिवर्तन करना है वो मुझे खुद में करना है। परिवर्तन क्या करना है मुझे? अभी हम क्या करते आए अभी तक, दूसरों को जब हम देखते हैं ना, जो हमारी नेचुरल टेंडेंसी है, हमें उनकी बुराइयां बहुत पहले दिखाई दे जाती हैं, बहुत जल्दी, क्विक।
तो हम उनकी बुराइयों को ही देखते हैं और दूसरों के साथ उन बुराइयों को वर्णन करते हैं। ये सबसे बड़ी गलत बात है। पहली बात तो उनकी बुराइयों को देखना और फिर दूसरों के मन में भी दौड़ाना, घुमाना और दूसरों के साथ भी उसका वर्णन करना, इससे हम खुद भी ठीक नहीं हो सकते और दूसरों को, वायुमंडल को भी हम खराब करते हैं, क्योंकि हर एक की सोच वैसी ही चलने लगती है और वायुमंडल में वैसे ही वाइब्रेशन आ जाते हैं। तो सबसे पहला स्टेप हमें करना है, बाहर वालों को, दूसरों को देखना बंद करना है, सोचना बंद करना है, किसी को परिवर्तन नहीं करना। अब सारा फोकस, हंड्रेड परसेंट फोकस स्वयं की तरफ करना है। मैं, मुझे बदलना है, मुझे परिवर्तन खुद को करना है। जो भी चेंज लेकर आना है मुझमें लेकर आना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा? अपनी कमी कमजोरियों का चिंतन। अब फोकस मेरी तरफ आ गया, अब मैं दूसरों को देखना बंद, वो आंखें ही बंद कर ली मैंने। ऐसे करना है। हमें देखना है तो उनकी विशेषताओं को देखना है, उनकी अच्छाइयों को देखना है और उन अच्छाइयों की उनको प्रशंसा करना है कि आप में ये गुण है, ये क्वालिटी आपकी बहुत अच्छी है, और उस गुण को मुझे अपने में धारण करना है। उनसे उठाया, अपने में ग्रहण किया उसको, तो मेरी विशेषता भी और बढ़ जाएगी। और तो ये कितना बड़ा शिफ्ट है, ये शिफ्ट पहले करना है। दूसरों को देखना बंद, दूसरों की बुराइयों को देखना बंद, दूसरों को परिवर्तन करना बंद। मेजर स्टेप है ये, मेजर शिफ्ट है। पहले यहाँ पर कार्य करना है। जब ये कर लोगे फिर सारा फोकस अपनी तरफ करना है। मैं अपने को देखूं, अपने को निहारूं, अपने को चेक करूं, अपने को मॉनिटर करूं और मेरे अंदर जो कमी कमजोरियां हैं, बुराइयां हैं, तब वो दिखने लगेंगी। कब दिखेंगी? जब फोकस मेरा खुद पर होगा।
क्योंकि अब लाइट मेरी मेरे ऊपर पड़ रही है तो मेरी ही हर चीज़ मुझे दिखाई देगी, मेरे आईने में मेरी ही चीज़ें दिखाई देंगी, तो उसमें मेरी कमी कमजोरियां भी दिखाई देंगी, तो अच्छाइयाँ भी दिखाई देंगी। तो बाहर का देखना बंद, पर्दा डाल दो बाहर का, कोई चीज़ मुझे नहीं देखनी, ना ही चिंतन करना है, और अपनी तरफ फोकस कर लिया, लाइट अब मेरे ऊपर आ रही है। अब उस आईने में, मेरे अपने ही आईने में मुझे अपनी अच्छाइयाँ भी दिखाई देंगी और बुराइयाँ भी दिखाई देंगी। तो जब मुझे अपने को सुधारना है, अपने को परिवर्तन करना है, तो जो जो बुराइयाँ मुझे नजर आएंगी, क्योंकि अब फोकस किधर है, मुझे अपने ऊपर ही है, मैं अपनी ही चेकिंग, अपने को ही मॉनिटर कर रही हूँ, तो मुझे अपनी कमी कमजोरियाँ साफ दिखाई देंगी। उनको चेक करना है और उनको बदलना है, उन कमजोरियों को ख़त्म करना है, अपने अंदर से परिवर्तन करना है। तो अभी हम बाहर वालों को परिवर्तन करने में अपना समय, अपना एनर्जी लगा रहे थे। क्या मेरा समय इतना इम्पोर्टेंट नहीं है कि मैं दूसरों को ही परिवर्तन करने में समय लगा रही हूँ? मेरा समय बहुत वैल्यूएबल है। चेंज करना है तो खुद को चेंज करें। तो जब मेरी कमी कमजोरियां मुझे दिखाई देंगी, अच्छाइयाँ भी दिखाई देंगी, तो उन कम, कमी कमजोरियों को एक एक को मैं पिन पॉइंट करूं कि मुझे कहाँ कहाँ अपने को इम्प्रूव करना है। तो एक एक बुराई को हम अपनी लें, एक एक अपनी कमजोरी को, वीकनेस को उठाएं और उसको बदलें, उसको परिवर्तन करना है। अभी हम क्या करते आए थे, दूसरों को परिवर्तन करने की कोशिश करते थे। अरे उनकी मर्जी है, वो परिवर्तन होना चाहे ना होना चाहे, वो उनका अपना है, अपना एनर्जी उधर क्यों डाल रहे हैं? वो भी परिवर्तन हमारे द्वारा होंगे, कैसे होंगे वो भी आपको बताएंगे। वो भी तब होंगे जब हम खुद अपने एक में खुद को परिवर्तन करेंगे। तो मुझे अपने ही कमी कमजोरियों को चेक करना है, मॉनिटर करना है और उन कमी कमजोरियों को बदलना है, परिवर्तन करना है, अपनी बुराइयों को दूर करना है। तो अब फोकस किधर हो गया? अपनी तरफ, और उस फोकस को अपनी तरफ ही रखना है।
अपने को ही देखना है। कितना बड़ा हमारी एनर्जी सेव हो गई, कितने लोगों को हम देखते थे, कितने लोगों की बातें करते थे, उनके लिए ही हम अपना सारी एनर्जी समय निकाल देते थे, सब बच गई। और वो सारी एनर्जी, वो समय मुझे अपने को परिवर्तन करने में लगाना है, तो उसमें समय भी बचा। जहाँ दस लोगों को देखते थे वहाँ अब मुझे एक खुद को ही देखना है, तो कितना समय मेरा बचा, कितनी एनर्जी मेरी बच गई, तो उससे मैं शक्तिशाली बन जाऊंगी। क्योंकि अब सेविंग होने लगी ना, एनर्जी सेव हो रही है, मेरा समय भी सेव हो रहा है, तो मैं मन से हल्की भी रहूंगी और एनर्जेटिक भी रहूंगी, शक्तिशाली भी रहूंगी, क्योंकि अब मैंने अपने समय की और अपनी एनर्जी की सेविंग करनी शुरू कर दी, सेव। और उस समय में से और उस एनर्जी में से अब मुझे अपने पर काम करना है। जहाँ मैं दस लोगों पर काम करती थी, अब मुझे सिर्फ एक पर काम करना है। तो कितनी बचत हो गई समय की और एनर्जी की, मेरी अपनी, जो बहुत वैल्यूएबल है। तो सिर्फ मुझे अपने पर ही करके अपनी कमी कमजोरियों को, बुराइयों को, क्योंकि मुझे अपनी कमी कमजोरियां मालूम है, मुझे अपनी बुराइयां मालूम है, मुझे किस एरिया में अपने को इम्प्रूव करना है, क्या मेरी नीड है, ये मैं अपने आप खुद जानती हूँ। सेल्फ अवलोकन करना, स्वयं अवलोकन करना, अपना ही चेकिंग करना, मॉनिटरिंग करना, तो उससे क्या होगा, धीरे धीरे जब मैं अपनी बुराइयों को ख़त्म करती जाऊंगी एक एक करके, तो ये मुझ में परिवर्तन होने लगेगा। तो जब वो परिवर्तन होकर मेरी बुराइयां धीरे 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 ख़त्म होती जाएंगी और मेरे गुण बढ़ते जाएंगे, मुझ में और अच्छाइयाँ आती जाएंगी, तो मेरी पर्सनैलिटी चेंज हो जाएगी, निखार आ जाएगा, मेरा व्यक्तित्व निखर जाएगा और मेरी सोच भी बदल जाएगी। क्योंकि दूसरों को देखना बंद कर दिया, दूसरों की बुराइयों को देखना बंद कर दिया, तो सोच में भी परिवर्तन हो जाएगा। तो मैं क्या हो गई, सेल्फ सेंटर्ड। जब सेल्फ सेंटर्ड हो गई तो फोकस हंड्रेड परसेंट खुद, समय की भी बचत, एनर्जी की भी बचत, और अपने आप को मैं रिफाइन करती जा रही हूँ, करती जा रही हूँ, करती जा रही हूँ, तो मेरे अंदर खुशी भी आएगी, सुख भी होगा और मुझे शांति की अनुभूति भी होगी। तो ये इतना भी अगर आप कर लेते हैं तो भी अब जब हम अपने में परिवर्तन ले आएंगे, अपनी बुराइयों को निकाल देंगे, तो इसका प्रभाव, मेरी पर्सनैलिटी का प्रभाव दूसरों पर पड़ेगा। तो हम दूसरों को बदलना चाहते हैं ना, तो हमें देखकर, हमारे अंदर बदलाव देखकर वो फिर खुद बदलने की कोशिश करेंगे कि अच्छा ऐसे है। तो हमने उनको बदलने का चाहना रखी कि वो बदलें, तो हम डायरेक्ट उन पर पिन पॉइंट करते थे, आप ऐसे, आप ऐसे, आप ऐसे। लेकिन वो हमने बंद किया, फोकस अपनी तरफ किया, अपने में परिवर्तन किया। तो मुझ में परिवर्तन देखकर, मुझ में चेंज देखकर वो फिर वो चेंज होंगे, वो अपने में परिवर्तन करेंगे, तो वो भी स्व में स्व का परिवर्तन करेंगे। तो यही भगवान के महावाक्य हैं कि जब हम स्वयं में परिवर्तन करते हैं तो हम तो परफेक्ट बनते ही हैं, हमें देखकर और भी परिवर्तन होने लगते हैं। तो ये है राइट तरीका दूस-, खुद को भी बदलने का और दूसरों को भी बदलने का। पहले हम खुद को नहीं देखते थे, दूसरों पर ही उंगली उठाते थे, ये ऐसे वैसे ऐसे चेंज हो जाओ, वो करो, ये परिवर्तन करो। अब हमने फोकस अपनी तरफ किया, अपने को परिवर्तन किया, अपने को परफेक्ट बनाया, तो हमारी पर्सनैलिटी, हमारी सोच, हमारे बोल को देखकर, हमारे कर्म व्यवहार को देखकर वो स्वतः ही चेंज अपने को करेंगे। तो ये है स्व परिवर्तन से विश्व परिवर्तन कैसे होता है, ये परमात्मा ने आकर हमको समझाया। तो ये शिफ्ट करिए, दूसरों को देखना बंद, अपने पर फोकस करना। ओम शांति।